हेलो फ्रेंड्स, मैं हृदय स्वागत करता हूं आपका अपना यूट्यूब चैनल hridyanand bhardwaj पर। आज दोस्तों हम इस वीडियो में एक बड़ी अपडेट लेकर के आए हुए हैं और यह अपडेट उन कैंडिडेट के लिए है जिनका सेशन जो है बीस बाईस सेकेंड ईयर और इक्कीस बाईस और इक्कीस तेईस फर्स्ट ईयर का कैंडिडेट है। तो वीडियो को पूरा देखिएगा, स्किप नहीं कीजिएगा और उम्मीद करता हूं कि ये वीडियो आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल रहेगी। तो आइए बिना देर के वीडियो को शुरू कर ही लेते हैं। अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके हमसे जुड़ सकते हैं, क्योंकि हमारे चैनल पर आईटीआई से रिलेटेड आपको हर अपडेट दी जाती है। तो जैसा कि देख पा रहे हैं, यह जो लेटर है डीजीटी के द्वारा जारी किया गया है और यह लेटर आज ही के दिन जारी किया गया है 25 मार्च 2022 और यह लेटर को सभी स्टेट डायरेक्टर को फॉरवर्ड कर दिया गया है। तो इस लेटर को आप कैसे डाउनलोड कर पाएंगे इसके बारे में भी मैं वीडियो के अंत में बता दूंगा। तो पहले आइए देख लेते हैं आखिर इस लेटर के द्वारा क्या अपडेट आई हुई है। ठीक है, जब थोड़ा सा लेटर को स्क्रॉल करके नीचे आइएगा तो यहाँ पर देखिए सब्जेक्ट में क्या लिखा हुआ है, schedule of examination for session बीस बाईस सेकेंड ईयर, इक्कीस तेईस फर्स्ट ईयर एंड इक्कीस बाईस वन ईयर ट्रेड और सिक्स मंथ ट्रेड। यानी कि इक्कीस तेईस का जिनका दो साल का कोर्स है फर्स्ट ईयर उनका, और इक्कीस बाईस जिनका वन ईयर और सिक्स मंथ ट्रेड है उनका यह अपडेट आई हुई है। तो फाइनली आइए हम इस लेटर में देख लेते हैं। जब आप इस पीडीएफ को थोड़ा सा स्क्रॉल कीजिएगा तो आपको इस तरह के आपको एक लिस्ट दिखाई देगा, शेड्यूल दिखाई देगा, जो कि कौन-कौन से एक्टिविटी और कौन-कौन से डेट दिए गए हैं और क्या-क्या आपके आईटीआई में होने वाले हैं, वो सारी डिटेल्स दी हुई है। ठीक है, तो पहला सबसे जो महत्वपूर्ण काम है वो प्रोफाइल वेरिफिकेशन का, जो कि आपको 15 अप्रैल से 15 मई तक होगी, यानी कि आपको एक महीना का टाइम दिया जाएगा आपको वेरिफिकेशन करने का अपनी प्रोफाइल का। हालांकि इससे संबंधित पहले भी एक नोटिफिकेशन आया था, लेकिन बीच-बीच में सभी का रिजल्ट जारी हो रहे थे, एग्ज़ाम्स हो रहे थे, सारी जो N C V T M I S का काम था वो बिजी चल रहा था, इसके वजह से इसमें डिले हो गया। लेकिन अब फाइनली इसका जो है रिशेड्यूल करके 15 अप्रैल से 15 मई तक फाइनली यह कर लिया जाएगा, जैसा कि इसमें बताया जा रहा है। ठीक है, उसके बाद नेक्स्ट आपको जो होगा ग्रीवियंस का, प्रोफाइल ग्रीवियंस का, आपके अपने नोडल आईटीआई से वहाँ से आपकी प्रोफाइल से संबंधित अगर कुछ शिकायत होगी, कुछ त्रुटियां होंगी, वो दूर किया जाएगा। उसका भी टाइम दिया गया है सोलह पाँच दो हज़ार बाईस से लेकर के तीस पाँच दो हज़ार बाईस, यानी कि पंद्रह दिन का ये भी आपका टाइम दिया रहेगा, ठीक है। इसके बाद आत, आता है ये एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया और अटेंडेंस फी वगैरह का। तो इसकी जो प्रोसेस होगी सोलह छः दो हज़ार बाईस से पाँच सात दो हज़ार बाईस तक होगी और ये सारे जो है आपके आईटीआई से होते हैं और सारे आपका ये आईटीआई इसको फुलफिल करती है, ठीक है। इसके बाद जो आपका नेक्स्ट एक्टिविटी जो होगी प्रैक्टिकल एग्ज़ाम का, उससे संबंधित होगी और इसमें जो मोस्ट इम्पोर्टेंट है आपका हॉल टिकट कब से डाउनलोड किए जाएंगे, तो जैसा कि इसमें बताया गया है अठारह सात दो हज़ार बाईस से लेकर के बाईस सात दो हज़ार बाईस तक आप हॉल टिकट डाउनलोड कर पाएंगे, किसका, प्रैक्टिकल एग्ज़ाम का, ठीक है। और आपका जो एग्ज़ाम हो जाएगी एक आठ दो हज़ार बाईस से पाँच आठ दो हज़ार बाईस तक आपका एग्ज़ाम हो जाएंगे, ठीक है। इसके बाद का जो नेक्स्ट एक्टिविटी है आपका प्रैक्टिकल एग्ज़ाम का जो मार्क्स है वो अपलोड किया जाता है पोर्टल में। वो जो प्रोसेस होगी दो आठ दो हज़ार बाईस से लेकर के अठारह आठ दो हज़ार बाईस तक होगी, ठीक है। तो आइए अब देख लेते हैं कि सीबीटी एग्ज़ाम का जो एक्टिविटी है वो कब से किस तारीख में क्या-क्या होने वाले हैं। तो इसका फाइनली आप देख पा रहे हैं यहाँ पर hall ticket generation and downloading, यानी कि जो हॉल टिकट है सीबीटी एग्ज़ाम का वो चौदह जुलाई दो हज़ार बाईस से बाईस जुलाई दो हज़ार बाईस तक आप डाउनलोड कर पाएंगे। और सीबीटी एग्ज़ाम का जो प्रोसेस है आठ आठ दो हज़ार बाईस से उन्नीस आठ दो हज़ार बाईस तक सारे एग्ज़ाम जो है फर्स्ट ईयर का कंडक्ट करा ली जाएंगी, चाहे आपका सेशन इक्कीस बाईस फर्स्ट ईयर या इक्कीस तेईस फर्स्ट ईयर है, ठीक है। तो ये फर्स्ट ईयर वालों के लिए अपडेट का शेड्यूल इसमें दिया हुआ है, ठीक है। इसके बाद जो इसका नेक्स्ट एक्टिविटी यानी कि रिजल्ट का सभी का वेट रहता है और इसका रिजल्ट जो है फाइनली जो है सत्ताईस आठ दो हज़ार बाईस तक डिक्लेयर कर दिया जाएगा, यानी कि जारी कर दिए जाएंगे। तो ये फर्स्ट ईयर वालों के लिए अपडेट थी। अब आइए जिनका सेशन दो हज़ार बीस बाईस सेकेंड ईयर का है उनका क्या प्रोसेस होगी, सारा शॉर्ट में थोड़ी सी इसके बारे में भी जान लेते हैं। तो जैसा कि देख पा रहे हैं सेकेंड ईयर वालों के लिए यह जो शेड्यूल है और इसमें जो महत्वपूर्ण तीन पॉइंट बताई गए हैं उसके बारे में मैं इसमें आपको शॉर्ट में बता देता हूँ, ठीक है। सबसे महत्वपूर्ण पॉइंट आती है फर्स्ट नंबर पे eligibility criteria, F A attendance और फी, ठीक है। यानी कि एफ ए का मतलब formative assignment marks, sessional marks और अटेंडेंस। इसके बाद सीबीटी एग्ज़ाम का जो फी पे करना रहता है उसकी प्रोसेस जो है सोलह जून दो हज़ार बाईस से पाँच जुलाई दो हज़ार बाईस तक कंप्लीट करा ली जाएगी, जैसा कि इस नोटिफिकेशन में बताया गया है। इसके बाद प्रैक्टिकल एग्ज़ाम की बात आती है तो इसमें जैसा कि देख पा रहे हैं प्रैक्टिकल हॉल टिकट का जो आप अपना एडमिट कार्ड जो डाउनलोड कर पाएंगे अठारह सात दो हज़ार बाईस से बाईस सात दो हज़ार बाईस तक आप इसकी एडमिट कार्ड को डाउनलोड कर पाएंगे, ठीक है। और इसका जो नेक्स्ट एक्टिविटी है प्रैक्टिकल एग्ज़ाम का वो एक आठ दो हज़ार बाईस से पाँच आठ दो हज़ार बाईस तक करा ली जाएगी। इसके बाद इसका प्रैक्टिकल मार्क्स को अपलोड किया जाता है जैसा कि पोर्टल पर, उसका जो भी प्रोसेस है वो दो आठ दो हज़ार बाईस से अठारह आठ बाईस तक इसका भी मार्क्स को पोर्टल पर अपलोड कर दिया जाएगा। इसके बाद आती है सीबीटी एग्ज़ाम का प्रोसेस। तो सीबीटी एग्ज़ाम का जो हॉल टिकट जो आप डाउनलोड कर पाएंगे चौदह सात दो हज़ार बाईस से बाईस सात दो हज़ार बाईस तक, और आपका जो सीबीटी एग्ज़ाम है बीस आठ दो हज़ार बाईस से तीस आठ दो हज़ार बाईस तक हो जाएंगी, जैसा कि इसमें बताया गया है। इसकी जो लास्ट एक्टिविटी यानी कि सभी ये जो एग्ज़ाम है हो जाएंगे, उसके बाद रिज़ल्ट की जो डेट इन्होंने निर्धारित किया है दस नौ दो हज़ार बाईस तक जो है सेकेंड ईयर का भी रिजल्ट देने का यहाँ पर इस नोटिफिकेशन में बताया है। तो यह फाइनली जो है अपडेट आई थी दोस्तों। यह जो डेट है हालांकि फाइनली अभी नहीं कहा जा सकता है, इसमें थोड़े से इधर उधर हो सकते हैं जैसा कि इस लेटर में बताया गया है। इसके लिए आप अपने आईटीआई कॉलेज के संपर्क में बने रहिएगा, वहाँ पर आपको सारी अपडेट अच्छी तरीक़ा से बताई जाएगी क्या प्रोसेस होने वाली है। तो उम्मीद करता हूँ कि सारे आप सभी लोग इस वीडियो में बताए गए जानकारी को अच्छी तरीक़ा से समझ पाए होंगे। अगर इसके अलावा अगर आपको कोई डाउट होता है तो कमेंट बॉक्स में लिखिए, मैं आपका रिप्लाई कर दूंगा, ठीक है। और इसका पीडीएफ है वो अपने हम टेलीग्राम पर दे दिए हैं, Teligram Group का जो लिंक है डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है, आप अगर जुड़े नहीं हैं तो वहाँ से जुड़ करके इस पीडीएफ को सीधे डाउनलोड कर पाएंगे। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा और चैनल से बने रहिएगा। Bye bye.